प्लेटफॉर्म में यहूदियों का ओन्ड है और चलाने वाले हिंदू हो गए, तो दोनों ही काफिर हो गए। मतलब pakistan को इसको छोड़ देना चाहिए वैसे।
इंडियन रीजन आया, pakistan को फेवर मिलेगी या नहीं मिलेगी?
तो नहीं, फेवर इंडियन से तो कभी भी नहीं मिलेगी, तो वक्को ही ना रखें, india तो है ही दुश्मन।
जय हिंद दोस्तों, modi days में आपका स्वागत है। दोस्तों आज pak media बात कर रहा है कैसे youtube के ceo एक भारतीय बन गए हैं और उनका नाम neal mohan है। तो pak media यहाँ पे पाकिस्तानी पब्लिक से उसका reaction ले रहा है और पाकिस्तानी पब्लिक ये कह रही कि भारतीय अब youtube का भी ceo बन गया है, मतलब कि youtube पे अब पाकिस्तानियों को बहुत ही मुश्किल झेलनी पड़ेगी। और यहाँ पे pak media ये भी कह रहा है कि भारतीय youtube और बड़े-बड़े फॉर्चून 500 कंपनीज के ceo इसलिए बनते हैं क्योंकि भारत का एजुकेशन मॉडल pakistan से बहुत ही अच्छा है और इसलिए वो ऐसे लोग बनाते हैं जो इतनी बड़ी-बड़ी कंपनियों के ceo बन पाते हैं। और pakistani media यहाँ पे एक झूठ भी बोल रहा है, जो ये वीडियो देख के आपको पता चल जाएगा। दोस्तों ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार है, तो इसे आप पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए और इंतज़ार न करके ये वीडियो देखते हैं।
पाकिस्तानियों के साथ क्या होने वाला है, हम लोग काफी परेशान हैं कि अब youtube Main Bhi एक INDIAN CEO आ गए।
pakistan के लिए तो बहुत मुश्किल होने वाला है। ये जो प्लेटफॉर्म है यहूदियों का ओन्ड है और चलाने वाले हिंदू हो गए, तो दोनों ही काफिर हो गए, तो ये तो पूरा काफिरों का प्लेटफॉर्म हो गया। तो मतलब pakistan को इसको छोड़ देना चाहिए वैसे।
इंडियन रीजन आया, pakistan को फेवर मिलेगी या नहीं मिलेगी?
तो नहीं, फेवर इंडियन से तो कभी भी नहीं मिलेगी, तो वक्को ही ना रखें, india तो है ही दुश्मन।
दुश्मन कैसे? ये तो मैं
यार ये एक बात समझें, गैर मजहब लोग हैं, उन्होंने जब भी चाहे ना हमारा बुरे ही चाहे, भला अच्छा कभी भी नहीं उन्होंने चाहा। अब जे-, जैसे मैं
हमने उनका कब अच्छा चाहा, मुझे बताएं कि भाई हमने तब अच्छा
सर, हम हमारा एक है ना, हम मुसलमान हैं अल्हम्दुलिल्लाह, मुसलमान जो भी होगा ना इंसान, वो दूसरे की खैर ही मांगेगा।
अभी तुर्की में पता है जो इशू आया मुसलमानों पे आया बात, आपने मतलब मैं एक टॉपिक पे चल रहा था लेकिन आपने थोड़ा सा वो किया और मैं हैरान हो गया।
जी जी आ, जी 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 आपके बा-, वो, वो आपकी बात बजाय आपने मोदी की बात कर रहे हो, वो आप भेजी हेल्प कर रहा है, वो दुनिया को दिखाने के लिए कर रहा है।
तो हम दुनिया को दिखा दें।
कल का-, कल न खुदा न खास्ता india पे आएगी आप, जैसे आई थी कोरोना में, pakistan ने इमदाद भेजी थी, ये एम्बुल-, एम्बुलेंस वगैरह गई थी सर, ऑक्सीजन सारा कुछ जी नहीं नहीं ईदी, ईदी गई थी वहां पे।
pakistan ने इमदाद कौन सी भेजी थी? ऑफर की थी कोरोना वैक्सीन ऑक्सीजन की आ, लेकिन उन्होंने ऑक्सीजन मेरे ख्याल से मेरी खबर।
तलीम हमारे मुल्क में अल्हम्दुलिल्लाह सबसे टॉप पर है, सब
सबसे टॉपर है। आप ये मानेंगे ही नहीं कि india के तालीमी निज़ाम हमसे बेहतर है,
india के हम नहीं मानेंगे, इस चीज़ को नहीं हम मानेंगे, कभी भी नहीं मानेंगे।
कभी भी नहीं मानेंगे। अगर मैं आपको लिख कर दूंगा तब भी नहीं मानेंगे।
नहीं, फिर भी नहीं मानेंगे।
अभी मैं आपको बताता हूँ, जिसके लिए हम वीडियो काम करते हैं, जिसके लिए हम काम करते हैं, जिसके मैं एम्प्लॉय हूँ, जिसमें जो कैमरा के पीछे बंदा है वो एम्प्लॉय है जिसको मैं सैलरी पे करता हूँ, वो सारे भाई कौन है?
हाँ जी। हाँ।
youtube हमें पे करता है। youtube का ceo कौन है? इंडियन है।
इंडियन है, सही है। लेकिन मैं
तो इंडियन इंडियन आप मेरी बात सुने, इंडियन क्यों है? हमसे उनके तालीमी निज़ाम बहुत अच्छा है। हमारे पाकिस्तानी, सबकी बात नहीं कर रहा, सबकी बात नहीं कर रहा, हमारे पाकिस्तानी बाहर जाते हैं तो ज़्यादातर वर्कर और ये जो उनसे छोटे मोटे काम और सिर्फ दिहाड़ीदार दिहाड़ी के लिए जाते हैं, लेकिन इंडियन जब जाते हैं तो वो सीईओस बनते हैं, मैनेजर्स बनते हैं। कैसे देखते हैं आप? तालीमी निज़ाम अच्छा तो बनते हैं ना।
नहीं, वो आपकी बात ठीक है, लेकिन ये भी तो देखें ना, हमारी अवाम और उनकी अवाम, हमारी अवाम में जज्बा है, ठीक है, जज्बा हर चीज़ का जज्बा है, जज्बा हमारे अंदर है।
किधर, किस चीज़ का जज्बा, किधर है वो जज्बा?
आप देखें कि यूके के प्राइम मिनिस्टर भी इंडियन है, मतलब कितनी बड़ी बात है। सीईओ तो हमने सुने ही थे कि बन रहे हैं गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, अडोब, नोकिया, मतलब तमाम मल्टीनेशनल कंपनीज पर इंडियन का ही गलबा है।
देखिए, उसमें फिर आपको थोड़ा सा पास्ट में जाना पड़ेगा। अ, अगर आप पार्टीशन की बात करती हैं तो पार्टीशन से पहले जो कि कंसिक्वेंसेस थे वो ये थे कि इंडियंस ने आई गेस जो गैर मुस्लिम लोग थे, लाइक हिंदू लोग हैं, उन्होंने अंग्रेज़ों के साथ जो उनका बर्ताव था वो शायद इस तरह का था कि अंग्रेज़ों ने उनको एक्सेप्ट कर लिया था एज अ कॉलोनी, लेकिन मुस्लिम्स जो हैं वो इस्लाम और दूसरे इस चक्कर में पड़ के, लड़ाई झगड़े के चक्कर में पड़ के उन्होंने अपना दो जो हिंदू थे उनके दिलों में मुसलमानों के लिए थे, वो सारे फैक्टर्स हैं। लेकिन अगर आप पास में जाएँ तो अंग्रेज़ों ने उनको लाइक एक्सेप्ट किया है, लेकिन मुसलमानों को अभी तक एक्सेप्ट नहीं कर सकते।
तो youtube के नए ceo को अब तलाश कर लिया गया है और youtube के नए ceo का नाम है neal mohan और वो भी इंडियन अमेरिकन है। अब ये जो मैंने भी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया वो मैंने इसलिए इस्तेमाल किया कि आप जानते हैं कि हमारे सामने इस वक्त दुनिया में ख़ास तौर पर जब टेक कंपनीज की बात की जाती है, डिजिटल मीडिया की बात की जाती है, तो हम देख रहे हैं कि गूगल से लेकर सुंदर पिचाई से लेकर और उसके बाद आईएमएफ तक तमाम जो नाम हमें नज़र आते हैं, जो कि कहना चाहिए कि जो ऐसी नौजवान शख्सियात गो कि वो अपने एक उस लेवल पर पहुंच चुके हैं, लेकिन ऐसे लोग के जिनका ताल्लुक india से है, वो वहाँ से पढ़कर निकले और फिर आगे बढ़े। अच्छा, अब ये जो हम तो पहले ही कहते हैं जनाब तमाम सीईओज जो हैं वो वहीं से हैं, और अब लगता है कि अब जो दो चार डिपार्टमेंट्स ऐसे रह गए हैं वहाँ पर भी वहीं आएंगे। और फिर उन्होंने कहा कि US based global giants including Microsoft CEO Satya Nadella, Adobe CEO Shantanu और Narayan and Alphabet CEO Sundar Pichai और Indra Nooyi has served as Pepsi CEO and 12 years before stepping down in 2018 उन्होंने कहा। और इसके अलावा और भी बहुत सारे ऐसे दुनिया की टेक कंपनीज के जहां पर राज कर रहे हैं यूथ, कहाँ की, हमारे हमसाया मुल्क की। तो हमें देखने की ज़रूरत है कि हमने पिछले 10 सालों में क्या किया है और उन्होंने अपने पिछले 10 सालों में क्या किया है अपने।
चलिए दोस्तों इस वीडियो पे बात करते हैं। तो पहले जो झूठ pakistani media बोल रहा है और ये झूठ पाकिस्तानियों ने अर्नब गोस्वामी के शो में भी बोला था कि pakistan ने कोरोना के वक्त भारत को मदद भेजी थी और वो ईडी एम्बुलेंस थी, तो ये पूरा झूठ है। pakistan ने कहा था कि वो ईडी के एम्बुलेंस भेजेंगे, पर भारत ने बोल दिया कि हमें माफ़ कर दो, क्योंकि आपको पता है कि pakistan की आदत है पैसे मांगने की। तो वो कहते कि हमने 2 एम्बुलेंस आपको भेजी थी, तो इसीलिए अब हमें 2 अरब डॉलर की मदद दीजिए। तो इसीलिए भारत ने तभी pakistan से बोल दिया था कि हमें माफ़ कर दो, हमें आपकी कोई मदद की ज़रूरत नहीं है। तो pakistan यहाँ पे झूठ बोलता है कि भारत में उन्होंने कोरोना के वक्त कोई मदद की थी और pakistan की औकात नहीं है भारत की मदद करने की। pakistan ने सिर्फ बोला था और बोलने में पैसे खर्च नहीं होते, और पाकिस्तानी तो बोलने में अमेरिका को भी हरा देते हैं। तो क्या उन्होंने सच में अमेरिका को डिफीट करके pakistan सुपर पावर बन गया और pakistan एक भिखारी देश नहीं है? तो pakistan इस पे पूरा झूठ बोलता है कि कोरोना के वक्त उन्होंने भारत में कोई मदद भेजी थी। और youtube ceo के मामले पे pakistan हर चीज़ में रिलीजन को ले आता है। youtube ceo किसी भी रिलीजन का हो फ़र्क नहीं पड़ता, youtube का इंस्टीट्यूशन जो रूल है वो सबको फॉलो करना पड़ेगा। इसमें किसी का बायस काम नहीं आता, क्योंकि youtube का जो रूल है वो किसी के भी बायस को अलाउ नहीं करता। तो यहाँ पे pakistani media ने झूठ बोला कि एक भारतीय बन गया तो इसलिए pakistan के लिए मुश्किलें खड़ी होगी। और आखिर में मैं ये कहूँगा कि इतने सारे भारतीय इतने बड़ी बड़ी कंपनियों के ceo इसलिए बनते हैं क्योंकि वो उसके काबिल होते हैं। उसके काबिल अगर पाकिस्तानी होते तो पाकिस्तानी भी बन जाते। इसमें कोई ऐसा नहीं है कि वो भारतीयों को प्रेफर करते हैं या इसमें भी रॉ की साजिश है, ऐसा कुछ नहीं है। भारतीय ज़्यादा काबिल है और वो इन कंपनियों में तब घुसे थे जब ये छोटी कंपनियां थी। जैसे कि अभी जो ceo बने हैं neal mohan, वो 2008 से गूगल में है, तो इसीलिए वो अब youtube के ceo बने हैं। तो इसमें कोई साजिश नहीं है जैसे pak media बोलता है। तो चलिए देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है। दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.